हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने सूखी हुई मेथी से Aloo Methi ki sabji बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं। ये मैंने सर्दियों में स्टोर करके रखी थी मेथी, इसकी मैं सब्जी तैयार करूँगी। ये आलू मैंने पहले से कट करके अच्छे से धोकर रखे हुए हैं और ये पतले पतले काटे हैं। अब हम इसमें सूखी हुई मेथी डालेंगे। ये मैंने सर्दियों में सुखा के रखी थी, उसी मेथी को यूज़ करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे, अच्छे से डिप कर देंगे, पानी में भिगो देंगे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में टू टेबल स्पून ऑयल लेंगे, थोड़ा सा हींग पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच जीरा, सूखा धनिया एक चम्मच, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। कोई भी मसाला अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। नमक स्वाद अनुसार। अब इन सारे मसालों को मिक्स कर लेंगे। इसी में हम कटे हुए आलू और जो हमने मेथी भिगोई थी इसे डाल देंगे। अब इसमें थोड़े-थोड़े करके सारे आलू और मेथी डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। जब ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो इसे हम लो फ्लेम पर ढक के पकाएँगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, बिना पानी के ही लो फ्लेम पर पकाएँगे। इसे हम रोटी, पराठा किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं और इसका टेस्ट बिल्कुल हरी वाली मेथी उसकी तरह ही आता है और खाने में अच्छी भी लगती है। अब हम इसे कवर कर देंगे, बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। बीच में एक दो बार अलट पलट कर देंगे। मैंने इसको बीच में दो बार अलट पलट कर दिया था। अब ये आलू बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। लास्ट में हम इसमें थोड़ी सी अमचूर पाउडर डालेंगे। अमचूर पाउडर की जगह लेमन जूस भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसकी गैस बंद कर देंगे। अब ये हमारी Aloo Methi ki sabji बनकर तैयार हो गई है। इसे हम रोटी, पराठा किसी भी चीज़ के साथ बना सकते हैं। Thank you.